Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इन दिस क्वेश्चन एक बल्ब दिया है और वो डिजाइन किया गया है कि वो 55 वाट मतलब कि एनर्जी कंज्यूम कर रहा है, ठीक है, और ये 110 वोल्ट पे ऑपरेटेड है। It is connected to a 220 volt and 50 hertz line through a choke coil in series, मतलब चोक कॉइल मतलब इंडक्टर कॉइल लगा हुआ है। What should be the inductance of the coil for which the bulb get correct voltage. Okay, तो बल्ब को कितना वोल्टेज चाहिए? टू, मतलब कि क्या वोल्टेज चाहिए हमको? बल्ब को चाहिए 110 वोल्ट चाहिए ना, बल्ब को, हमारे बल्ब को 110 वोल्टेज चाहिए हमको। तो देखिए इसमें हम रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं, ठीक है। तो P power is equal to V square by R होता है, ठीक है। आर तो हमें पता नहीं है कि वो जो सर्किट में रेजिस्टेंस लगा है वो कितने का है। जैसे सर्किट इस तरीके से होगी, ये आर हो गया और यहाँ पे इंडक्टर कॉइल लगा हुआ है, ठीक है। और उसके बाद हमको ये एसी सोर्स देना है इसे कितने वोल्ट का, 220 वोल्ट का। तो मुझे आर पता नहीं है, तो आर यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं, वी स्क्वायर बाई पी, ठीक है। और वी कितना है, वी जो ऑपरेशन है, मतलब कि ये जो 220 तो दिया जा रहा है, लेकिन ये कितने पे ऑपरेट कर, बल्ब कितने पे ऑपरेट कर रहा है, 110 वोल्ट पे। तो यहाँ पे 110 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई 50 करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 220 ओम। ओके, वन वन जीरो का स्क्वायर करके डिवाइड कर देंगे 55 से, तो ये 220 ओम आ जाएगा। तो आर की वैल्यू जो आ गई वो 220 ओम आ गई, ठीक है। अब करंट कितना होगा, current I is equal to V by Z होगा, इम्पीडेंस, टोटल इम्पीडेंस ही तो होगा रेजिस्टेंस। तो यहाँ पे हमको Z की वैल्यू फाइंड आउट करना होगा, तो Z is equal to लिख सकते हैं under root R square plus omega L, मतलब कि एक्सएल और इसका स्क्वायर। तो यहाँ से हमें मिलेगा Z is equal to 220 square plus omega क्या होगा, ओमेगा यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं, omega is equal to two pi F होगा। तो एफ की वैल्यू हंड्रेड, फिफ्टी हर्ट्ज दिया है तो ये हो जाएगा 100 पाई, ठीक है। तो 100 पाई इंटू एल, एल ही हमें फाइंड आउट करना है। ओके, तो यहाँ से हो जाएगा Current I is equal to V by Z, ठीक है, ये इतना हो गया। और वोल्टेज ड्रॉप थ्रू रेजिस्टेंस कितना होगा, ये होगा 120, मतलब कि जो बल्ब है उससे वोल्टेज ड्रॉप कितना हो रहा है, वन, वन टेन का, तो ये 110 इज इक्वल टू क्या होता है, आई आर, मतलब कि V is equal to I R होगा, यहाँ पे V is equal to I R होगा। और देखो V जो है वो बल्ब से वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है, तो या बल्ब जो है वो इतने वोल्टेज पे ऑपरेट कर रहा है, तो I क्या होगा, I होगा V by Z into R, ठीक है। तो यहाँ से V R divided by Z हो जाएगा under root two twenty square plus hundred pi into L square, okay. और V की वैल्यू क्या है, V की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे, V की वैल्यू यहाँ पे क्या है, यहाँ पे 220 है, ओके। तो ये 220 इंटू आर की वैल्यू भी क्या है, 220 डिवाइडेड बाई अंडर रूट 220 का square plus hundred pi into L square is equal to क्या हो जाएगा, 110 हो जाएगा, 110। अब यहाँ से हम इसका, इसको कटा लेते हैं, तो वन, वन टेन क्या हो जाएगा, one one zero is equal to two twenty into two twenty divided by under root में टू ट्वेंटी का whole square plus hundred pi T whole square, तो ये दो बार में कट जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा under root two twenty square plus hundred pi L हो जाएगा ना, यहाँ पे एल है, L square is equal to two twenty, ठीक है। अब दोनों साइड्स का टू ट्वेंटी इंटू टू हो जाएगा ना, यहाँ पे टू हो जाएगा, तो ये हो जाएगा four four zero is equal to under root two twenty square plus hundred pi L square, दोनों साइड्स का स्क्वायर कर देंगे तो ये हो जाएगा फोर हंड्रेड फोर्टी का square is equal to two twenty का square plus hundred pi L का स्क्वायर, ओके। अब यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा हमारा फोर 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 ज़ीरो का स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा nineteen three six zero zero, इतना आ जाएगा उन्नीस छत्तीस डबल जीरो माइनस इसको इधर लेके जाते हैं तो टू ट्वेंटी का स्क्वायर करेंगे तो ये आ जाएगा फोर्टी एट और फोर हंड्रेड, ओके, मतलब अड़तालीस एंड अड़तालीस चार सौ इज इक्वल टू ये आ जाएगा ten to the power four pi square L square, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा nineteen thirty six double zero minus minus forty eight four hundred, ये हो जाएगा forty one four five two double zero divided by ten to the power four into, अगर पाई स्क्वायर की वैल्यू टेन रखता हूँ तो ये हो जाएगा एल स्क्वायर। अब ये दो से दो शून्य कटेगा तो टेन टू द पावर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो one four five two divided by ten to the power three हो जाएगा। और यहाँ से एल की वैल्यू क्या होगी, यहाँ से एल की वैल्यू हो जाएगी फोर्टीन सॉरी एक सौ पैंतालीस point two divided by ten to the power two का अंडर रूट। तो अंडर रूट में एक सौ पैंतालीस पॉइंट टू का वैल्यू होता है ट्वेल्व पॉइंट जीरो फोर और इसका अंडर रूट अगर तो टेन हो जाएगा, तो ये आ जाएगा one point two zero four henry. Okay, तो एल की वैल्यू इतना होगी।